नमस्कार दोस्तों आपका अपने यूटूब चैनल इगल एरिवेदा पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं इस अपोधे को आप देखे ही होंगे इसको हम कई नाम से जानते हैं जैसे पीला धातुरा, किरंगी धातुरा, सत्ते नासी, सयकाटा, भढ़ भांड, आदी नामों से इस अपोधे को हम जानते हैं दोस्तो इस जड़ी पुटी के फाइदे सुनकर अपके होन सुड़ जाएंगे यह बड़ी से बड़ी बीमारियों के लिए रामबान आउसदी है दोस्तो आपने कुष्ठ रोग के बारे में सुने ही होगा कुष्ठ रोग में पीला धतुरा आउसदी है इस अपोधे का उपयोग करते ही कुष्ठ रोग में बेहत लापकरी असर होता है कुष्ठ रोग और रक्त पिते की परसानी में आप इसके बीजों का तेल शरीर पर मालिस करने से और इसके पत्तों का 5-10 ग्राम रस को 200 ग्राम दूद में मिला कर सुबह साम सेवन करने से भरपूर रहत मिलता है इसके अलावा आप कुष्ठ रोग के लिए इसके पत्ते का रस में थोड़ा सा नमक डाल कर लंबे समय तक सेवन से लाप होता है प्रदी 3-5-10 ग्राम रस का सेवन लाप करी होता है दोस्तों कुष्ठ रोग के लिए आप इस अपोधे का उप्योग करें आपको कहीं जाने की जोगरत नहीं है ऐसा नहीं है कि कुष्ठ रोग हो गया तो आप मोटी से मोटी दवाएं ही खाय जाए आप इसे अरवेदिक जड़ी बूटी से भी ठीप कर सकते हैं अरवेदिक जड़ी बूटी हमारे स्वास्ति के लिए अवसधी के समान है कुष्ठ रोगी इधर उधर भटकते रहते हैं पर उनका इलाज अच्छे से नहीं हो पता कुछ ठरोको को जड़ से खत्म करने के लिए सत्यनासी के पौधे का उप्योग करें दोस्तो वीडियो में बताई गई जानकारी आपको थोड़ा पी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा से शेयर भी करें